वैज्ञानिक दृष्टि से सूर्य ग्रहण को एक खगोलीय घटना माना गया है। वहीं ज्योतिष शास्त्र में सूर्य ग्रहण को शुभ नहीं माना जाता है। जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है और सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक नहीं पहुँच पाता है, तो इस स्थिति को सूर्य ग्रहण कहते हैं। जिस तरह से ग्रह नक्षत्रों के बदलने का प्रभाव राशियों पर भी पड़ता है, ठीक उसी प्रकार सूर्य ग्रहण का भी सभी राशियों पर शुभ अशुभ प्रभाव पड़ता है। इस साल का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल को लगेगा। ये ग्रहण सुबह शून्य सात बजकर शून्य पाँच मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक लगेगा। हिंदू पंचांग के अनुसार यह ग्रहण वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को लगेगा। ये ग्रहण अश्विनी नक्षत्र में मेष राशि में घटित होगा। मंगल ग्रह के स्वामित्व वाली मूल त्रिकोण राशि और सूर्य की उच्च राशि मेष और उससे जुड़ी अश्विनी नक्षत्र में राहु के प्रभाव भी होंगे। इस ग्रहण के समय सूर्य और राहु दोनों अश्विनी नक्षत्र में होंगे, इसलिए अश्विनी नक्षत्र द्वारा शासित जातकों के जीवन पर इस ग्रहण का नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। साल का पहला सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा। ये ग्रहण कंबोडिया, चीन, America, Micronesia, Malaysia, Fiji, Japan, Samoa, Solomon, Brunei, Singapore, Thailand, Antarctica, Australia, Vietnam, Taiwan, Papua New Guinea, Indonesia, Philippines, दक्षिण हिंद महासागर, दक्षिण प्रशांत सागर और न्यूजीलैंड में देखा जा सकेगा। हालांकि इसका प्रभाव पूरी दुनिया पर पड़ेगा। सूर्य ग्रहण का सूतक काल सूर्य ग्रहण से 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है। ज्योतिष शास्त्र में सूतक काल बहुत अशुभ समय माना गया है। इस दौरान कोई भी शुभ कार्य करना वर्जित होता है। सूतक काल के लिए कई नियम बनाए गए हैं। हालांकि सूतक काल तभी माना जाता है जब ग्रहण दिखाई देता है। भारत में ग्रहण दिखाई ना देने की वजह से यहाँ सूतक काल भी नहीं माना जाएगा।
इस दौरान मंदिर के कपाट बंद नहीं होंगे और सभी धार्मिक कार्य किए जा सकेंगे। ग्रहण के दौरान जरूर करें ये उपाय। ग्रहण से पहले ही खाने पीने की चीज़ों में तुलसी की कुछ पत्तियाँ डाल दें, जिससे भोजन में किसी भी प्रकार के दुष्प्रभाव न पड़े और उसे बाद में खा सके। माना जाता है कि सूर्य ग्रहण के समय मंत्रों का जाप करना शुभ होता है, इसलिए आप ग्रहण के वक्त सूर्य के मंत्रों का जाप कर सकते हैं। सूर्य ग्रहण के प्रभाव दाम्पत्य जीवन में भी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे लोगों के लिए शुक्र का प्रभाव भी बुरा हो सकता है। पुरुषों को प्रोस्टेट से जुड़ी परेशानियां हो सकती हैं, इसलिए लापरवाही ना करें। मेष राशि वालों को अनावश्यक खर्चों पर लगाम लगाने की जरूरत है। अगर आप किसी निवेश के बारे में सोच रहे हैं तो अभी ना करें। सड़क पर गाड़ी चलाते हुए शराब के सेवन से बचें। हनुमान जी की पूजा सेवा, लाल मुंह वाले बंदरों को भोजन देना और ग्रहण काल में हनुमान जी की चालीसा या सुंदरकांड का पाठ करने से सूर्य ग्रहण के प्रभाव से राहत मिल सकती है। सूर्य ग्रहण के समय बिल्कुल बाहर ना निकलें और भागवत का भी पाठ करें। सूर्य ग्रहण के दौरान व्यक्ति को हमेशा देवी देवताओं का स्मरण करना चाहिए और उनसे अपने जीवन की कुशलता की कामना करनी चाहिए। सूर्य ग्रहण के दौरान देवी देवताओं के बीज मंत्र और चालीसा का पाठ करने से ग्रहण का प्रभाव कम हो जाता है। स्कंद पुराण के अनुसार सूर्य ग्रहण हो या फिर चंद्र ग्रहण, दोनों में ही भोजन नहीं करना चाहिए। जब भी ग्रहण लगने वाला हो उस समय खाद्य पदार्थों में कुश डाल दें, ताकि सारे जीवाणु कुश में ही एकत्रित हो जाएं।